बताएंगे keyboard से रिलेटेड टॉप 15 objective queastion. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से कॉम्बिनेशन की किसको कहते हैं? ऑप्शन ए इंटर की को, और ऑप्शन बी है ननलॉक को, और ऑप्शन सी है कैप्स लॉक को, और ऑप्शन डी है शिफ्ट की को। किसको कॉम्बिनेशन की कहा जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है, शिफ्ट को क्या की को क्या कहा जाता है? कॉम्बिनेशन की कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से टॉगल कुंजी किसको कहते हैं? ऑप्शन ए इंटर की, और ऑप्शन बी है ननलॉक की, और ऑप्शन सी है कैप्स लॉक की, और ऑप्शन डी है बी और सी दोनों। बी और सी दोनों, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है, बी और सी दो, दोनों को क्या कहा जाता है? टॉगल की कहा जाता है। देखिए नन लॉक की और कैप्स लॉक की को क्या कहा जाता है? टॉगल कुंजी कहा जाता है। और टॉगल कुंजी से रिलेटेड हम एक वीडियो बनाएंगे बनाएंगे तो आप लोग जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, keyboard का खोज कब हुआ? keyboard का खोज कब हुआ? ऑप्शन ए है 1970, और ऑप्शन बी है 1870, और ऑप्शन सी है अठारह सौ सड़सठ, और ऑप्शन डी है 1930। किस वर्ष keyboard का खोज हुआ? तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही है, अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में keyboard का खोज हुआ था। और keyboard का खोज करने वाले कौन थे? तो क्रिस्टोफर सेल्स ने keyboard का खोज किए थे। कौन किए थे? क्रिस्टोफर सेल्स ने keyboard का खोज किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, keyboard में फंक्शन की कितना होता है? देखिए keyboard में फंक्शन की जो है वो कितना होता है? ऑप्शन ए है आठ, ऑप्शन बी है बारह, और ऑप्शन सी है ग्यारह, और ऑप्शन डी है सोलह। कितना होता है keyboard में फंक्शन की? तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही है, बारह की जो है वो फंक्शन की होता है keyboard में। एफ वन से लेकर के एफ ट्वेल्व तक के फंक्शन की जो है वो बारह होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, keyboard के वो कौन सा है, keyboard के वो कौन सा की है जिस पर कुछ छपा नहीं रहता है? keyboard में कौन सा की है जिस पर कोई कुछ भी छपा हुआ नहीं रहता है? ऑप्शन ए शिफ्ट की, ऑप्शन बी अल्ट की, और ऑप्शन सी है विंडोज की, और ऑप्शन डी है स्पेस की। कौन सा की है जिसमें कुछ छपा नहीं रहता है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है, स्पेस की में कुछ भी छपा नहीं रहता है। ठीक है, और अगर पूछा जाए कि keyboard का सबसे लंबा की कौन है तो वो स्पेस की ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer में computer में keyboard का उपयोग किसके लिए है? computer में keyboard का उपयोग किसके लिए है? ऑप्शन ए है इनपुट देने के लिए, और ऑप्शन बी है आउटपुट देने के लिए, और ऑप्शन सी है प्रिंट के लिए, और ऑप्शन डी है रिकॉर्ड के लिए। किसके लिए computer में keyboard का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही है, इनपुट देने के लिए keyboard में प्रयोग किया जाता है computer में keyboard. और keyboard जो है वो एक इनपुट डिवाइस है। ठीक है, डाटा को इनपुट करता है, डाटा को इनपुट करता है keyboard. नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से इनपुट डिवाइस है, आपको बताना है कि जो ऑप्शन है उसमें से कौन सा ऑप्शन इनपुट डिवाइस है। ऑप्शन है मॉनिटर, और ऑप्शन बी है प्रिंटर, और ऑप्शन सी है स्पीकर, और ऑप्शन डी है keyboard. कौन सा ऑप्शन जो है वो keyboard होता है? तो यहाँ पे आपको ऑप्शन डी सही है, keyboard जो है वो एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। keyboard जो है वो एक इनपुट डिवाइस है और मॉनिटर जो है वो एक आउटपुट डिवाइस है, प्रिंटर भी एक आउटपुट डिवाइस है और स्पीकर भी एक आउटपुट डिवाइस है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है कि इनपुट डिवाइस keyboard है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, keyboard में एरो या कर्सर की कितना होता है? एरो और कर्सर जो है वो दोनों एक ही का नाम होता है, तो कितना होता है? ऑप्शन ए है चार और ऑप्शन बी है दो और ऑप्शन सी है तीन और ऑप्शन डी है सात, कितना होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही है, चार होता है, जो इस तरीके से तीर रहता है, इस तरीके से रहता है और इस तरीके से रहता है और इस तरीके से रहता है, उसी को क्या बोला जाता है? एरो की या कर्सर की बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? ऑप्शन है टच पैड और ऑप्शन बी है माउस और ऑप्शन सी है keyboard और ऑप्शन डी है मॉनिटर। कौन सा जो ऑप्शन है वो इनपुट डिवाइस नहीं है? तो यहाँ पे आपको बता देते हैं कि टच पैड जो है वो भी एक इनपुट डिवाइस है, माउस भी एक इनपुट डिवाइस है, keyboard भी एक इनपुट डिवाइस है और ऑप्शन डी जो है वो सही है, मॉनिटर इनपुट डिवाइस नहीं है, वो आउटपुट डिवाइस है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है, आउटपुट डिवाइस जो है वो मॉनिटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, keyboard का वह कौन सा की है जिसे रिटर्न की कहते हैं? keyboard का वह कौन सा की है जिसे रिटर्न की कहते हैं? ऑप्शन ए अल्ट और ऑप्शन बी है कंट्रोल और ऑप्शन सी है स्पेस और ऑप्शन डी है इंटर। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है, इंटर जो की जो है वो एक रिटर्न की कहलाता है। keyboard में विंडोज की होता है, देखिए keyboard में विंडोज की जो है वो कितना होता है? ऑप्शन है एक, ऑप्शन बी है दो और ऑप्शन सी है तीन और ऑप्शन डी है चार, कितने होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही है, एक होता है। keyboard में विंडोज की कितना होता है? एक होता है, ठीक है, ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यू वैरायटी keyboard में कुल कितने कीज होता है? क्यू वैरायटी keyboard में कुल कितने कीज होता है? जो नॉर्मली keyboard जो होता है कंप्यूटर या लैपटॉप में जो keyboard होता है उसी का नाम दिया गया है, तो कितने की होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए है 108 और ऑप्शन बी है 106 और ऑप्शन सी है 104 और ऑप्शन डी है 111। तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही है, 104 होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि keyboard में कुल कितने कीज होता है तो वो भी आंसर सही होगा 104 ही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्राउजर, ब्राउजर में सर्च बॉक्स को ओपन करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। देखिए ब्राउजर में सर्च बॉक्स को ओपन करने के लिए कौन सा की को उपयोग में लाया जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन है एफ वन और ऑप्शन बी है एफ टू और ऑप्शन सी है एफ थ्री और ऑप्शन डी है एफ फोर। कौन सा की को प्रेस किया जाता है ताकि ब्राउजर में सर्च बॉक्स को ओपन किया जा सकता है? तो यहाँ पे ऑप्शन जो सी है वो सही है, ठीक है, ऑप्शन सी जो है वो सही है। एफ थ्री को प्रेस करने से आपको ब्राउजर में सर्च बॉक्स को ओपन किया जा सकता है। और एफ वन से क्या होता है, हेल्प मेनू ओपन होता है। और एफ टू से क्या होता है कि फोल्डर नेम चेंज होता है। और एफ फोर से क्या होता है, ओपन एड्रेस बार होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही है, एफ थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, keyboard keyboard मुख्य रूप से कितने प्रकार के होता है? keyboard जो है वो कितने प्रकार के होता है? तो ऑप्शन ए है तीन, ऑप्शन बी है पाँच और ऑप्शन सी है सात और ऑप्शन डी है नौ। कितने प्रकार के होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, पांच प्रकार के keyboard होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मॉडिफायर की नहीं है। निम्न में से कौन सा मॉडिफायर की नहीं है? ऑप्शन ए अल्ट और ऑप्शन बी है कंट्रोल और ऑप्शन सी है शिफ्ट और ऑप्शन डी है इंटर। कौन सा की जो है वो मॉडिफायर की नहीं है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है, मॉडिफायर की जो है वो इंटर नहीं है। इंटर जो की है वो मॉडिफायर की नहीं है। अल्ट मॉडिफायर की है, कंट्रोल मॉडिफायर की है और शिफ्ट मॉडिफायर की है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो वो सही है। डी जो है इंटर वो कोई भी मॉडिफायर की नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, keyboard keyboard को हिंदी में क्या कहते हैं? ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है, कि keyboard को हिंदी में क्या कहते हैं। कुंजी बोर्ड कहते हैं, बोर्ड पटल कहते हैं और कुंजी पटल कहते हैं या पूंजी पटल कहते हैं, क्या कहते हैं ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, कमेंट करके बताइएगा। और ये वीडियो अब समाप्त होता है। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये भी कमेंट करके बताइएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर दबा दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।